स्वागत है दोस्तों आपका इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे मुट्ठी में होना Hindi muhavare का क्या मतलब होता है। इसका अर्थ होता है पूरी तरह से किसी के कंट्रोल में होना, नियंत्रण में होना। वाक्य में इस मुहावरे का प्रयोग करते हैं, जीतने से पहले ही उसने कहा कि खेल अब उसकी मुट्ठी में है, यानी उसके पूरे कंट्रोल में है। उसने सबूत इस तरह इकट्ठा किए कि अब मामला उसकी मुट्ठी में है। तो कोई भी चीज़ किसी के अगर कंट्रोल में होती है, नियंत्रण में होती है, काबू में होती है, तो उस चीज़ को हम मुट्ठी में होना बोलते हैं। वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.